उत्तर प्रदेश में सत्तारूर बीजेपी सरकार ने रज्ज में घैर मानता प्राप्त मदर्सों के सर्वे के बाद अब वक्फ के तौर पर दर्श की गई सारवजनिक संपत्यों का रिव्यू कराने का फैसला किया है योगी सरकार के इस फैसले से AIMIM चीफ असतुदीन ओवैसी बेहत खफा हैं और उन्होंने सरकार के इस फैसले का विरोध किया है ये पूरी चीजें जो हो रही है ये सिर्फ और सिर्फ एक तो वक्फ प्रापर्टीस को यूपी सरकार टार्गेट कर रही है और दूसरा ये है कि आप वक्फ प्रापर्टीस को चीनना चारें तीसरा ये है कि आपका सुनी वक्पोर्ड है शिया वक्पोर्ड है अगर वक्फ प्रापर्टीस पर कोई एंक्रोच करा है तो आप उनसे बुला कर पूछिए वो आपको दे देंगे क्या वक्फ प्रापर्टीस पर सरकार का खब्जान ये तो आप ठाली करिये उसको मगर इस तरह का एक टार्गेटेट सर्वे करना ये बिल्कुल सरासर घलत है और हम इसकी मुखालिफत करते हैं तो ये सिस्टेमेटिक टार्गेटिंग हो रहा है मुसल्मानों साथ असद दिन ओवैसी ने मदर्सों के बाद वक्फ बोर्ट के सर्वे पर सवाल उठाते हुए कहा कि NRC और वक्फ पोण के सरवे में कोई अंतर नहीं है सरकार वक्फ की संबत्ती चीनना चाहती है यही नहीं ओवैशी ने सबाल उठाते हुए कहा कि सरकार एक ही समुदाय का सर्वे क्यूं करा रही है आप कही रहे हैं कि हम मालुम करेंगे कि क्या मालूम करेंगे आप सिर्फ वक्ष प्राफटी से उसका भी तो इंक्वारी करिए ना सर्वे करिए कि उसमें क्या हाल हो रहा है आखर रुकेगा कहा बाती है मैं शुरू से कह रहा था आपको कि देखिए ये मदर्सा जो सर्वे कर रहे हैं इसके पीछे इन लोगों की एक हरकत है इनका एक साजिश है एक मनसूबा है दिन बदिन साम में आ रहा है असद उद्दिन ओवैसी ने कहा कि वक्फ कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं हो सकती और ना ही गवन्मेंट प्रॉपर्टी होती है तो आप ऐसा क्यों कर रहे हैं ओवैसी ने आर्टिकल 300 का हवाले देते हुए कहा कि यूगी सरकार आर्टिकल 300 का विवलंगन कर रही है इसके अलावा वबैसी ने यूगी सरकार को सल़ा देते हुए कहा ये अगर किसी ने सरकारी संपती को वक्व की संपती के रूप में कपसा गड़ लिया है तो सरकार को अधालत का रूप करना चाहिए तो आपको देखना चाहिए प्रेना कि ये वफ जो है वे प्राइवेट प्रापटी नहीं हो सकती ना वो गौर्रमन प्रापटी होती है वो तो आप ये क्यूं कर रहे हैं आर्टिकल 300 क्या बोलता है कि डियारेंटी ज़री राइट टू प्रापटी ये इसका भी वाइलेशन यूपी सरकार कर रही है और अगर कोई इलीगल तरीखे से उसको गौर्रमन प्रापटी को वफ प्रापटी रेजिस्टर कर लिया है तो आप कोर्ट में केस रड़ी ना जाके आप ट्रैबुनल में जाईए आप जो सेक्शन 83 है वाफ ट्रैबुनल में जाईए आपको बता दें योगी सरकार ने वक्फ बोर्ट का 33 साल पुराना शासना देश रद्द कर दिया सरकारी आदेश के बाद वक्फ के नाम पर बंजर उसर भीटा जैसी सार्वजनिक संपत्ती को हत्याने वालों की मनमानी अब नहीं चल पाएगी प्रदेश की योगी सरकार ने 7 अपरेल 1989 को इस बावर जारीक विवादिस शासना देश को निरस्त कर दिया है यहीं नहीं 7 अपरेल 1989 के बाद वक्फ संपत्ती के रूप में दर्द सभी मामलों का उनरपरिक्षर भी करवाया जाएगा